जय हिंद बच्चों। तो हम आपके लिए अर्धवार्षिक परीक्षा 2024-25 के लिए कक्षा 11 का विशेष सामान्य हिंदी का प्रश्न पत्र लेकर आए हैं। ये प्रश्न पत्र आपके अर्धवार्षिक परीक्षा 2024-25 के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो आप लोग इस प्रश्न पत्र को एक बार एग्जाम से पहले जरूर देख कर जाइएगा, क्योंकि ये एक question paper आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। उसी तरह अगर आपने अभी तक चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप को जरूर Join कर लीजिएगा, जिससे आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह वहां पर प्रोवाइड किए जा सकें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे, तो हम सबसे पहले उनको देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, द्विवेदी युग के लेखक हैं। तो द्विवेदी युग के लेखक हैं, आपको सिंपल दिख रहा होगा कि हजारी प्रसाद द्विवेदी होंगे, क्योंकि इनके लास्ट में द्विवेदी लगा है, तो ये इनके नाम पर ही है, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हजारी प्रसाद द्विवेदी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका जो है बी करेक्ट हो जाएगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी। फोर्थ ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन द्वारा संपादित पत्रिका है। तो बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन द्वारा संपादित पत्रिका है आनंद कादम्बनी। कौन सी है? आनंद कादम्बनी जो है वो बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन द्वारा संपादित पत्रिका है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आनंद कादम्बनी। क्या हो जाएगा? आनंद कादम्बनी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन पत्रिका नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी पत्रिका नहीं है। तो इंदु भी पत्रिका है, सरस्वती भी पत्रिका है, आनंद कादम्बनी भी पत्रिका, जैसा कि हमने ऊपर देखा। लेकिन यहाँ पर जो आपका भारत दुर्दशा है वो पत्रिका नहीं है। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सी वाला जो है थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये वाला भारत दुर्दशा जो है एक पत्रिका नहीं है, इसलिए ऑप्शन आपका क्या करेक्ट हो जाएगा? तो ऑप्शन यहाँ पर आपका थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, रामचंद्र शुक्ल के निबंधों का संग्रह है। क्या है? रामचंद्र शुक्ल के निबंधों का संग्रह है। तो रामचंद्र शुक्ल के निबंधों का संग्रह क्या है? चिंतामणि है। क्या है? चिंतामणि है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निबंध प्रौढ़तम स्तर तक पहुंचा, यानी कि निबंध प्रौढ़तम स्तर तक किस युग में पहुंचा था? तो निबंध जो है प्रौढ़तम स्तर तक द्विवेदी युग में पहुंचा था। कब पहुंचा था? द्विवेदी युग में पहुंचा था। कब पहुंचा था? द्विवेदी युग में पहुंचा था। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट द्विवेदी युग। क्या हो जाएगा? द्विवेदी युग। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर का आपको चयन करना है।
अमीर खुसरो कवि हैं। क्या है? अमीर खुसरो कवि हैं। तो अमीर खुसरो किस काल के कवि हैं? तो अमीर खुसरो जो है वो रीति काल के कवि हैं। किसके कवि हैं? रीति काल के कवि हैं। सॉरी, यहाँ पर गलत ऑप्शन हो गया, आदि काल के कवि हैं। किसके कवि हैं? आदि काल के कवि हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर आदि काल। क्या हो जाएगा? आदि काल के कवि हैं। नेक्स्ट है बीसल देवरासो के रचयिता हैं। क्या है? बीसल देवरासो के रचयिता हैं। तो बीसल देवरासो के रचयिता कौन है? नरपति नालाह हैं। कौन है? नरपति नालाह जो हैं वो बीसल देवरासो के रचयिता हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका क्या करेक्ट हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका थर्ड करेक्ट हो जाएगा, नरपति नालाह। यहाँ पर करेक्ट कर लेंगे आप लोग, क्या कर लेंगे? आदि काल कर लेंगे। क्या कर लेंगे? आदि काल कर लेंगे। नेक्स्ट है पृथ्वीराज रासो का रचना काल है। तो पृथ्वीराज रासो का जो रचना काल है वो है वीर गाथा काल। कौन सा रचना काल है? तो उनका रचना काल रचना काल है वीर गाथा काल। कौन सा है? वीर गाथा काल है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका क्या करेक्ट हो जाएगा? तो ऑप्शन फर्स्ट आपका करेक्ट हो जाएगा, वीर गाथा काल। क्या हो जाएगा? वीर गाथा काल। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से प्रयोगवादी कवि कौन है? क्या है? प्रयोगवादी कवि कौन है? तो यहाँ पर प्रयोगवादी कवि कौन है? तो प्रयोगवादी कवि हैं यहाँ पर सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, जिनको हम शॉर्ट नाम से जानते हैं अज्ञेय। तो ये प्रयोगवादी कवि हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका क्या करेक्ट हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका जो है फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन आपका फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, अज्ञेय। क्या हो जाएगा? अज्ञेय। ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है अष्टछाप के कवि नहीं हैं। क्या है? अष्टछाप के कवि नहीं हैं। तो यहाँ पर जो है नंददास, सूरदास और चीत स्वामी जो हैं ये अष्टछाप के कवि हैं। और अगर हम लोग देखें जो आपका चौथा ऑप्शन है वो है भिखारी दास। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका भिखारी दास। क्या हो जाएगा? भिखारी दास। ऑप्शन फोर्थ आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग ऑप्शन देखें, दिए गए गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर ये आपका गद्यांश दिया गया है, पूरा गद्यांश आपको पढ़ना रहेगा। इसको पढ़ने के बाद आपको आंसर्स करने हैं। जैसे गद्यांश के पाठ का शीर्षक का नाम लिखिए। तो यहाँ पर आपसे संदर्भ भी पूछ सकता है, तो संदर्भ इसका क्या बनेगा, पाठ का नाम क्या बनेगा? इसका पाठ का नाम है, क्या पाठ का नाम है? महाकवि प्रभात का वर्णन। क्या है? महाकवि माघ का प्रभात वर्णन। और इसके लेखक हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। इसके बाद आपको रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है, तो आप रेखांकित अंश की व्याख्या कर लेंगे, इतना सिंपल होता है। इसके बाद इन पत्तियों में लेखक के द्वारा सुर की तुलना किसके साथ की गई है, प्रलय का सृष्टि के प्राणियों और प्रकृति पर क्या प्रभाव पड़ता है, प्रलय काल में भगवान विष्णु क्या करते हैं।
अथवा अगर आपको ये नहीं आता है तो आप ऊपर नीचे वाला कर सकते हैं। प्रेम की भाषा शब्द रहित है, नेत्रों की, कपोलों की, मस्तक की भाषा भी शब्द रहित है। तो इस तरह आपको पूरा पैरा पढ़ना है। इसके बाद गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखना है। तो ये आपके आचरण की सभ्यता से लिया गया है, जिसके लेखक हैं सरदार पूर्ण सिंह। कौन है? सरदार पूर्ण सिंह। रेखांकित अंश की वही आपको रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है। प्रेम की भाषा के द्वारा हमारे हृदय के भावों को किस प्रकार व्यक्त किया जाता है। नेक्स्ट है, मानव का सदाचार किसके माध्यम से नहीं प्रकट किया जा सकता है। नेक्स्ट है, शब्द रहित व्याख्यान के माध्यम से सदाचार का धीरे धीरे होने वाले प्रभाव की तुलना किससे की गई है, ये आपको बताना है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर आता है, तो यहाँ पर आपको दो पद्यांश दिए जाते हैं। दो पद्यांश में से आपको कोई एक पद्यांश करना होता है। जैसे यहाँ पद्यांश से पक्षी उड़ाली गगन को, प्यांड रहा परदेश, पानी पिया चंद चंच बिन भूल गया यह देश। तो यहाँ पर सबसे पहले पद्यांश के पाठ एवं कवि का नाम लिखना है। तो इसका पाठ का नाम क्या है? इसका पाठ जो है वो है साखी। क्या नाम इसका शीर्षक है? साखी। और इसके लेखक जो हैं, जो कवि हैं, वो हैं कबीरदास। कौन है? कबीरदास हैं। तो पद्यांश के पाठ एवं कवि का नाम हमने आपको बता दिया है। रेखांकित अंश की व्याख्या आपको करनी है। प्रस्तुत साखी में कबीर ने किसका वर्णन किया है? जीव रूपी पक्षी के संबंध में क्या कहा गया है? सहस्वर में पहुंचकर जीव रूपी पक्षी ने क्या कहा? अगर ऊपर वाला नहीं आता तो आप अथवा वाला कर सकते हैं। कहत कद परदेसी की बात, मंदिर अर्थ अवधि यदि हमसी अरिहार चली जात। शशि रिपु बर सूर रिपु जगबर, हर रिपु कौन ही भात। तो यहाँ पर आपको पूरा ये दिया गया यहाँ तक है। ये रेखांकित अंश की व्याख्या आपको करनी रहेगी। और इसके बाद है पद्यांश के पाठ और कवि का नाम बताना है। तो पद्यांश का पाठ आपका क्या है? पद है। और इसके कवि जो है वो है सूरदास। कौन है? सूरदास। रेखांकित अंश की आपको यहाँ पर व्याख्या करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री कृष्ण श्री कृष्ण गोपियों से क्या कहकर गए थे और अब उन्हें कितना समय व्यतीत हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा, विरह की स्थिति में गोपियों पर कौन घात लगाए बैठा है। श्री कृष्ण के वियोग में गोपियों के पास अब और केवल क्या उपाय शेष रह गया है। तो इन क्वेश्चंस के आपको आंसर्स करने हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव आता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव के का में हमसे कहा गया है, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाएं लिखिए। शब्द सीमा है अस्सी शब्द। पहला है भारतेंदु हरिश्चंद्र, सरदार पूर्ण सिंह आचार्य, महावीर प्रसाद द्विवेदी। इसके बाद इसी में खा क्वेश्चन हमको देखने को मिलता है, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाएं लिखिए। जैसे यहाँ पर है कबीरदास, सूरदास, तुलसीदास, तो तीनों में से आपको किसी एक कवि का जीवन परिचय देना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स आता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपकी जो सिलेबस में कहानी है वो आप लोग याद कर लेंगे। जैसे यहाँ पर आकाशदीप बलिदान दी गई है, तो आपके सिलेबस में जो कहानी है वो आपको याद कर लेनी है।
इसके बाद आता है स्वपठित नाटक, यानी कि आपके में जो खंड काव्य है उसके जैसे यहाँ पर पूछा गया स्वपठित नाटक के तृतीय अंक का कथासार संक्षेप में लिखिए, अथवा आपसे कोई का शीर्षक पूछ सकता है, जैसे स्वपठित नाटक की नायिका का चरित्र चित्रण कीजिए। यानी कि आपके सिलेबस में जो आपके, क्योंकि अलग अलग जिलों में अलग अलग जो है नाटक खंड काव्य चलता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो खंड काव्य आपके जो सिलेबस में है उसको आपको अच्छे से याद कर लेना है। इसके बाद खंड खा आ जाता है जो हमारा संस्कृत से शुरू हो जाता है। नीचे दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद आपको करना है। यहाँ पर आपको दो संस्कृत गद्यांश दिए जाएंगे, दोनों गद्यांशों में से आपको कोई एक का जो है संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना रहेगा। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट है, दिए गए संस्कृत पद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, दोनों में से आपको कोई एक यहाँ पर जो है अनुवाद, एक का अनुवाद यहाँ पर आपको करना है। यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग, दोनों में से आपको कोई एक यहाँ पर उसका संदर्भ सहित हिंदी में श्लोक का अनुवाद करना रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट है, निम्नलिखित मुहावरों एवं लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखते हुए उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए। जैसे काठ का उल्लू होना मतलब मूर्ख होना, गागर में सागर भरना मतलब थोड़ी बातों में अधिक कह देना, नाक में दम करना परेशान करना, मक्खन लगाना मतलब कि जो है आप लोगों की खातिरदारी करना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन आ जाता है। तो क्वेश्चन नंबर टेन के का में कहा गया है, शांत रस अथवा हास्य रस के स्थायी स्थायी भाव के साथ उसकी परिभाषा अथवा उदाहरण लिखिए। उपमा अथवा श्लेष अलंकार का उदाहरण व परिभाषा लिखिए। गा है चौपाई अथवा दोहा छंद का लक्षण देते हुए उसका उदाहरण भी लिखिए। तो यहाँ पर तीनों में से आपको एक एक सब में से करना रहेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह आ जाता है, बाढ़ पीड़ितों के सहायतार्थ संचित धनराशि को बाढ़ पीड़ितों तक पहुंचाने हेतु जिला अधिकारी से निवेदन कीजिए। अथवा अगर आपको ये नहीं आता है तो आप दूसरा वाला कर सकते हैं, अपने गांव में मनरेगा योजना के अंतर्गत हो रहे कार्य एवं मजदूरों की मजदूरी के भुगतान में की जा रही अनियमितताओं के संबंध में एक शिकायती पत्र अपने जिला अधिकारी को लिखिए। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन हमारा बचता है, किसी एक विषय पर आपको अपनी भाषा शैली में निबंध लिखना होता है। जैसे यहाँ पर विषय आपको दिए गए हैं, क्या विषय दिए गए हैं? कंप्यूटर, आधुनिक यंत्र रूप, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, नई राष्ट्रीय नीति, शिक्षा में खेलकूद का स्थान, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2023। तो यहाँ पर दोनों में से आपको क्या करना है, चारों में से आपको कोई एक यहाँ पर करना रहेगा। क्या करना रहेगा, चारों में से किसी एक भाषा शैली पर आप निबंध लिखेंगे। तो इस प्रकार आपका जो है क्लास इलेवेंथ का सामान्य हिंदी का प्रश्न पत्र हो जाता है। तो आज हमने class eleven general Hindi question paper देखा। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।